तो दोस्तों आज हम बात करेंगे naruto की एक ऐसी चीज़ के बारे में जिसका लगभग हर ही एपिसोड में यूज़ किया जाता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे चाक्रा के बारे में। चीज़ें एक्सप्लेन करने के लिए इस वीडियो में मैंने एनिमे और मांगा के कुछ इवेंट्स का भी यूज़ किया है, तो स्पॉयलर्स अलर्ट। जिन्होंने naruto नहीं देखा या पढ़ा है वो अभी इस वीडियो को छोड़ दें, और जिन्होंने देख लिया है या जिन्हें स्पॉइलर से कोई फर्क ही नहीं पड़ता है वो वीडियो देखते रहिए। चाक्रा हमारी पौराणिक भाषा संस्कृत से लिया गया एक टर्म है जिसे असल में चक्र प्रोनाउंस किया जाता है, और चक्र का सीधा सीधा ट्रांसलेशन है व्हील या फिर हर वो चीज़ जो सर्कुलर ट्रेजेक्टरी में घूमती है। हमारे यूनिवर्स के चक्र की बात करें तो उसका मतलब है चक्र की तरह घूमती हुई एनर्जी। हमारी बॉडी के अंदर इसी चक्र के 7 टाइप्स होते हैं और यही 7 चक्र हमारे शरीर, दिमाग और आत्मा को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। जिन लोगों ने shaktimaan देखा है उन्हें याद होगा कि जब shaktimaan मेडिटेशन करता रहा तब उसके पीठ पर 7 अलग अलग टाइप्स के सर्कल्स नजर आते थे। ये 7 सर्कल्स ही चाक्रा के 7 टाइप्स हैं और इनके बारे में मैं आगे बात नहीं करूंगा क्योंकि ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है और इस वीडियो के लिए एकदम यूजलेस है। खैर, ये तो बात थी हमारे यूनिवर्स की। naruto यूनिवर्स के चाक्रा और हमारे यूनिवर्स के चाक्रा में भी कुछ खास फर्क नहीं है। यहाँ पर भी चाक्रा का सीधा सीधा मतलब एनर्जी है, लेकिन यहाँ चाक्रा के टाइप्स के बारे में हमें कुछ नहीं बताया गया है। टाइप्स की जगह हमें यहाँ 5 अलग अलग तरीके के चाक्रा नेचर्स देखने को मिलते हैं, और अगर आपने थोड़ा भी naruto देखा है तो आप इन 5 चाक्रा नेचर्स के बारे में जानते ही होंगे। कातोन नेचर यानी फायर, सुइतोन नेचर यानी वाटर, दोतोन यानी अर्थ, रायतोन यानी लाइटनिंग और फूतोन मतलब विंड। naruto में निंजास जो भी निंजुत्सु यूज करते थे वो इन्हीं 5 चाक्रा नेचर्स पर बेस्ड है, लेकिन कुछ निंजास ऐसे भी हैं जो 2 या 3 चाक्रा नेचर्स को कंबाइन कर कर एक बिल्कुल ही नया चाक्रा नेचर डेवलप करते हैं। किसी भी ट्रेनिंग या प्रैक्टिस से 2 या 3 चाक्रा नेचर्स को कंबाइन करना नामुमकिन के बराबर होता है और इसीलिए इस एबिलिटी को kekkai genkai कहा जाता है। kekkai genkai वो एबिलिटी होती है जो क्लैंस के पूर्वजों से शिनोबी में जेनेटिकली पास होती चली आती है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है उचिया क्लैन की शारिंगन, जो इंद्रा के वक्त से पूरी क्लैन में पास होती चली आ रही है। लेकिन शारिंगन चाक्रा कॉम्बिनेशन का एग्जाम्पल नहीं है। चाक्रा कॉम्बिनेशन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है मुक्तोन jutsu यानी कि वुड स्टाइल jutsu, जो कि अर्थ और वाटर टाइप चाक्रा नेचर्स को कंबाइन कर कर बना हुआ है और इसको डेवलप किया था खुद फर्स्ट होकागे हाशिरामा सेंजू ने, जिनको हम गॉड ऑफ शिनोबी के नाम से भी जानते हैं। तो coming back to the topic, अब हमारा सवाल है कि आखिर jutsu का यूज करने में चाक्रा का क्या रोल है। naruto यूनिवर्स में किसी भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी टेक्निक का यूज करने के लिए चाक्रा यानी एनर्जी की जरूरत होती है, चाहे वो पानी पर चलना हो, मुंह से आग उगलना हो या फिर इल्यूजन्स क्रिएट करना हो, हर चीज के लिए चाक्रा का होना जरूरी है। और चाक्रा जनरली आंखों को नजर नहीं आता जब तक कि वो हाईली कॉन्सेंट्रेटेड ना हो या फिर उसका अमाउंट बहुत ज्यादा ना हो, क्योंकि बॉडी के 8 इनर गेट्स ज्यादा चाक्रा को रिलीज होने से रोकते हैं। लेकिन जब इनर गेट्स को ओपन किया जाता है, जो हम रॉकली और गाय सेंसे को कई बार ओपन करते हुए देख चुके हैं, तब हम साफ साफ यूजर की बॉडी से एनर्जी को फ्लो होते हुए देख सकते हैं। वैसे तो ये बॉडी की फिजिकल और स्पिरिचुअल एनर्जी है, लेकिन इसको चाक्रा भी कहा जा सकता है। इसके अलावा ह्यूगा क्लैन के दोजुत्सु ब्याकुगान की मदद से भी चाक्रा के फ्लो को देखा जा सकता है। एनिमे और मांगा में हमारी लवली निंजा मेडन साकुरा चान ने चाक्रा के यूज को काफी अच्छी तरीके से समझाया है।
साकुरा ने हमें बताया कि चाक्रा ह्यूमन बॉडी में रहने वाली दो अलग अलग टाइप्स की एनर्जीज का मिक्सचर है, फिजिकल एनर्जी और स्पिरिचुअल एनर्जी। फिजिकल एनर्जी वो एनर्जी है जो बॉडी के हर एक सेल से मिलती है और उसको ट्रेनिंग और प्रैक्टिस से बढ़ाया जा सकता है। और स्पिरिचुअल एनर्जी वो एनर्जी है जो सालों की मेडिटेशन और एक्सपीरियंस से हासिल की जाती है, और चाक्रा इन दोनों एनर्जीज का ही कॉम्बिनेशन है। पर फिजिकल और स्पिरिचुअल एनर्जीज को भी एक हद तक ही बढ़ाया जा सकता है और एक वक्त के बाद ही अपने मैक्सिमम पर पहुंच जाएगी। यही वजह है कि सालों की एक्सपीरियंस और ट्रेनिंग के बाद भी kakashi सेंसेई का चाक्रा naruto के चाक्रा के सामने काफी कम है। निंजुत्सु, ताइजुत्सु और गेंजुत्सु जैसी टेक्निक्स का यूज करने के लिए चाक्रा का होना नेसेसरी है। लेकिन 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 एनिमे और मांगा में हमें आगे चलकर पता चला था कि इन दो एनर्जीज के अलावा एक और एनर्जी है जिसको इन दोनों एनर्जी के साथ परफेक्टली कंबाइन कर निंजुत्सु, ताइजुत्सु और गेंजुत्सु की पावर को काफी हद तक बढ़ाया जा सकता है। और ये टेक्निक है सेंजुत्सु यानी कि सेज jutsu. सेज jutsu का यूज करने के लिए फिजिकल, स्पिरिचुअल और थर्ड नेचर एनर्जी का होना जरूरी है। नेचर एनर्जी वो एनर्जी है जो यूजर की बॉडी या माइंड में प्रेजेंट ना होकर उसके आसपास नेचर में प्रेजेंट होती है, और इस एनर्जी को अपनी बॉडी और माइंड की एनर्जी से कंबाइन कर कर भारी मात्रा में चाक्रा प्रोड्यूस किया जा सकता है। सेंजुत्सु का यूज करने वाले काफी सारे शिनोबी है और इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है हमारा अपना naruto, जिसने अपने सेजुत्सु से पेन के 6 के 6 पार्ट्स के चिथड़े उड़ा दिए थे।
だが、お前などに用はない。あるのは。
चूनिन एग्जाम्स के दौरान भी रॉकली ने हमें चाक्रा के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी थी। उसमें बताया गया था कि चाक्रा का फ्लो केरा कुक्केई के थ्रू होता है, जिसको हम चाक्रा पाथवे सिस्टम भी कहते हैं। चाक्रा पाथवे सिस्टम हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम की तरह ही कई सारी लाइंस का नेटवर्क है। ये लाइंस पाइप की तरह होती है और पूरी ह्यूमन बॉडी में चारों ओर फैली हुई होती है। इन्हीं पाइप्स के थ्रू बॉडी में चाक्रा का फ्लो होता है। ह्यूगा क्लैन का जेंटल फिश jutsu इसी चाक्रा पाथवे सिस्टम पर अटैक करता है और बॉडी के चाक्रा फ्लो को पूरी तरह बिगाड़ देता है, जिसको हम चूनिन एग्जाम में naruto वर्सेस नेजी के मैच में बखूबी देख चुके हैं। इसके अलावा पानी पर चलना सीखने से पहले naruto को एबीस सेंसेई चाक्रा कंट्रोल का एक पूरा एक्सप्लेनेशन देते हैं। इसमें उन्होंने कहा था कि ताइजुत्सु का यूज करने के लिए एक निंजा को सिर्फ फिजिकल और स्पिरिचुअल एनर्जी की जरूरत होती है और निंजुत्सु और गेंजुत्सु का यूज इन्हीं दोनों एनर्जी के कॉम्बिनेशन यानी कि चाक्रा की वजह से पॉसिबल है। इन शॉर्ट ताइजुत्सु, निंजुत्सु और गेंजुत्सु तीनों में एक निंजा को फिजिकल और स्पिरिचुअल एनर्जी की जरूरत होती है, लेकिन इन दोनों एनर्जी के मिक्सचर यानी कि चाक्रा की जरूरत सिर्फ निंजुत्सु और गेंजुत्सु के लिए होती है। और क्योंकि हमारा रॉकली चाक्रा प्रोड्यूस नहीं कर सकता, इसलिए वो सिर्फ ताइजुत्सु का ही यूज कर पाता है। ये तो था मेरा role of chakra at using jutsu का एक्सप्लेनेशन। चलिए अब बात करते हैं चाक्रा के ओरिजिन के बारे में। बेसिकली चाक्रा ओरिजिनेट होता है किसी गॉड ट्री में से। गॉड ट्री एक ऐसा पेड़ है जो हजारों साल में हुए गए बैटल्स में बहे खून को सोख कर बड़ा होता है। इसके इतने विशाल होने की वजह से कुछ लोग इसे पूजनीय मानते हैं। ये पेड़ हर 1000 साल में एक बार एक चाक्रा फ्रूट उगाता है, जिसमें इसकी हजारों साल से सोखी हुई सारी की सारी एनर्जी होती है।
और जैसा कि हम जानते हैं कि ओत्सुत्सुकी कागुया ने इसी चाक्रा फ्रूट को खाया था, जिसकी वजह से उसकी पावर्स बहुत ज्यादा बढ़ गई थी और उन पावर्स से उसने कई सारी लड़ाइयों को रोका भी था। लेकिन इस चाक्रा को बाकी इंसानों तक पहुंचाने का काम किया था कागुया के बेटे हागुरोमो ने, जिसको हम sage of the six paths के नाम से भी जानते हैं। और इसी तरह हागुरोमो की नींशु प्रैक्टिस की वजह से धीरे धीरे सभी इंसानों में चाक्रा पहुंच गया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को like करते जाना और जो लोग नए हैं वो स्क्रीन पर शो हो रहे कंटेंट को भी देखिए। तो फिर मिलेंगे किसी और दिन किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।